Good afternoon all of you. आज मैं अध्याय आठ, मुहावरा और एवं लोकोक्ति पढ़ाऊँगी। तो muhavre स्टार्ट करती हूँ। निम्नलिखित अवतरण को ध्यान से पढ़िए। अभिमन्यु अर्जुन की आँखों का तारा था। अब ये आँखों का तारा, ये मुहावरा जो अंडरलाइन दिया हुआ है। आगे, महाभारत के युद्ध में द्रोणाचार्य ने चक्रव्यूह की रचना की तो पांडवों पर मुश्किलों का पहाड़ टूट गया। तो मुश्किलों का पहाड़ टूट गया, ये भी मुहावरा है। अर्जुन की अनुपस्थिति में चक्रव्यूह भेदने कौन जाए? अभिमन्यु को ज्यों ही पता चला त्यों ही उसने युद्ध के लिए कमर कस ली। सुभद्रा आँसू के घूंट पीकर रह गई। तो आँसू के घूंट, ये भी मुहावरा है। उसने हँसते हँसते पुत्र को विदा किया। पुत्र को हँसते हँसते पुत्र को विदा किया। युद्ध में अभिमन्यु ने शत्रु के छक्के छोड़ा दिए। अब छक्के छोड़ा दिए भी मुहावरा। पर महारथियों से लड़ते सम लड़ते अंत में वह मौत की नींद सो गया। तो मौत की नींद सो गया, ये भी अंडरलाइन है, ये भी मुहावरा है। अर्जुन को जब पता चला तो उनकी आँखों से आँखों में खून उतर आया। आँखों में खून उतर आया, ये भी मुहावरा है। उन्होंने शत्रु को धूल चटाने की प्रतिज्ञा कर ली। तो धूल चटाने की प्रतिज्ञा कर ली, तो ये भी मुहावरा है। नेक्स्ट पैराग्राफ, उपर्युक्त अवतरण के रेखांकित वाक्यांशों पर ध्यान दीजिए। इन रेखांकित वाक्यांशों के शाब्दिक अर्थ और वाक्य में प्रयुक्त अंतर में अंतर, प्रयुक्त अर्थ में अंतर है। आँखों का तारा, आँखों का तारा का अर्थ होता है अत्यंत प्रिय होना, पहाड़ टूट जाना यानी मुसीबत आ जाना, और मौत की नींद सोना का अर्थ है मृत्यु होना। अन्य रेखांकित वाक्यांशों का अर्थ भी उनके शाब्दिक अर्थ में से भिन्न है। ऐसे वाक्यांश भाषा को सशक्त, प्रभावी, अर्थपूर्ण तथा भाव संपन्न बनाने में सशक्त होते हैं। इससे भाषा की अभिव्यक्ति की क्षमता बढ़ जाती है। ऐसे वाक्यांश muhavre कहलाते हैं। अब इसकी परिभाषा, ऐसा शब्द या वाक्यांश जो सामान्य से भिन्न किसी विलक्षण अर्थ का बोध कराए और सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ में रूढ़ हो जाए, उसे मुहावरा कहते हैं। तो muhavre में शब्दार्थ का महत्व नहीं है, अपितु उसके लाक्षणिक और व्यंजना, व्यंजनापरक अर्थ को ही स्वीकार किया जाता है। जैसे इसमें इसकी विशेषताएँ कुछ दी हुई हैं, तो muhavre विशेषताएँ देखिए। नंबर एक, muhavre लोक जीवन की धरोहर हैं। सेकंड, इनकी अंत में प्राय ना होता है।
थर्ड, muhavre पूर्ण वाक्य नहीं होते हैं। फोर, muhavre के अर्थ को प्रकट करने के लिए क्रियापद का विशेष महत्व होता है। फाइव, muhavre भाषा में कलात्मक अभिव्यक्ति की एक शैली है। सिक्स, अन्य भाषा में मुहावरों का शाब्दिक अनुवाद नहीं हो सकता। सेवन, वाक्य में प्रयुक्त होने पर muhavre के शब्दों में रूपांतरित हो जाता है। क्रिया, लिंग, वचन, कारक आदि के अनुसार बदल जाती है। तो उपयोगिता, muhavre का प्रयोग वाक्य में सरसता, तीखापन, विलक्षणता तथा प्रभाव उत्पन्न करता है। ये हमारी कलात्मक अभिव्यक्ति को निखारते हैं। नेक्स्ट पेज निकालिए आप लोग। ध्यान देने योग्य बातें। muhavre का प्रयोग वाक्यों में प्रयोग करते समय इसके लाक्षणिक अर्थ की पूर्ण जानकारी होनी चाहिए, अन्यथा अर्थ के अनर्थ होने की संभावना बन जाती है, होती है। सेकंड, muhavre ज्यों की त्यों वाक्यों में प्रयुक्त नहीं होते हैं, अतः प्रयोग के अनुसार उसके लिंग, वचन, कारक और क्रिया परिवर्तन कर देना चाहिए। मुहावरा सूची, अब इसमें अंगवर्ती muhavre दिए हुए हैं, अंगों से संबंधित बाल, सिर, आंख, कान। अब इससे संबंधित ये muhavre दिए हुए हैं। बाल बाका ना होना, कुछ भी हानि न होना, बाल बाल बचना, हानि होते होते बचना, सिर धुनना यानी पछताना, सिर पर कफन बांधना, मरने को तैयार रहना, आंखें लाल पीली करना यानी क्रोध प्रकट करना या क्रोध करना, आंखों में धूल झोंकना का अर्थ होता है धोखा देना, कान का कच्चा, कान का कच्चा का अर्थ होता है, मुहावरा होता है अर्थ बिना विचारे दूसरों की बात पर विश्वास करना, कान पर जुएं तक न रेंगना, कुछ भी असर न होना, नाक, मुंह और दांत, गला संबंधी ये अंग इसके अंतर्गत आएंगे muhavre। ये भी अंगीवर्ती हैं यानी शारीरिक ही है। नाको चने चबाना का अर्थ होता है खूब तंग करना। नाक भौं सिकोड़ना का अर्थ होता है अप्रसन्नता प्रकट करना। अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना, अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने का अर्थ है स्वयं की प्रशंसा करना, खुद की प्रशंसा करना। मुंह की खाना यानी उल्टे पराजित हो जाना। दांतों तले उंगली दबाने का अर्थ होता है आश्चर्यचकित होना।
अपना गला फंसाना यानी स्वयं को संकट में डालना। गले का हार अत्यधिक प्रिय। छाती, पेट, हाथ, मुट्ठी से संबंधित ये muhavre आएँगे। गज भर की छाती होना यानी अत्यधिक प्रसन्नता की अनुभूति होना। छाती पर सांप लौटना, छाती पर सांप सांप लौटने का अर्थ होता है ईर्ष्या करना। पेट में चूहे दौड़ना, पेट में चूहे का दौड़ने का अर्थ होता है बहुत भूख लगना। नेक्स्ट पेज। पेट में दाढ़ी होना यानी जन्म से चालाक होना। हाथों के तोते उड़ जाना, होश उड़ना, होम करते हाथ जलना, अच्छा काम करते हुए हानि होना। मुट्ठी गर्म करना यानी रिश्वत देना। मुट्ठी में मुट्ठी में करने का अर्थ होता है बस में करना। अब आएगा उंगली, कमर, पैर, एड़ी संबंधित। टेढ़ी उंगली से घी निकालना यानी चतुराई से काम लेना। पांचों उंगलियाँ घी में यानी भरपूर लाभ होना। कमर टूटना यानी अशक्त होना। कमर कसना यानी तैयार, पूरी तरह से तैयार होना। अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना, अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने का अर्थ होता है स्वयं अपनी हानि करना। कब्र में पाँव लटकना का अर्थ होता है मृत्यु समीप आना। एड़ी चोटी का ज़ोर लगाना, अत्यधिक परिश्रम करना। पाँव उखड़ना, हार जाना। संख्यावाची muhavre आएँगे। एक ही थैली के चट्टे बट्टे होना, एक ही थाली के चट्टे बट्टे होने का अर्थ होता है एक जैसा होना। दो टूक बात करना, स्पष्ट बात करना। न तीन में न तेरह में, कहीं भी प्रतिबंध नहीं। चार चाँद लगाना का अर्थ होता है अत्यधिक शोभा बढ़ाना। पाँचों उंगलियाँ घी में, अत्यधिक लाभ। छठी का दूध याद करना तो घोर संकट का अनुभव करना। सात घट का पानी पीना यानी अत्यधिक अनुभवी होना। आठ आठ आँसू रोना यानी पश्चाताप करना। नौ दो ग्यारह होना यानी भाग जाना। दसों नख जोड़ना, हाथ जोड़ना, खुशामद करना। ग्यारह का एक, ग्यारह का एक एक करना यानी फूट डालना। पौ बारह होना, बेहद लाभ होना, ये बहुत वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पेज निकालें। धन न धन तेरस न ऋण चौदह।
न लाभ न हानि। पूर्णिमा का चाँद अत्यधिक सुंदर। सोलह श्रृंगार करना, अच्छी तरह से सजना संवरना। सौ के शून्य मिटाना, बड़े को छोटा करना। लाख से लीक होना, धनवान से निर्धन होना। थर्ड है प्रकृति मूलक, यानी प्रकृति संबंधी आ गए इसमें। आकाश के तारे तारे तोड़ना, असंभव कार्य को करना। ईद का चाँद होना, बहुत दिन बाद दिखाई पड़ना। पहाड़ टूटना, भारी मुसीबत आ जाना। सब्ज बाग दिखना, यानी झूठे आश्वासन देना। सूरज को दीपक दिखाना, ज्ञानवान को ज्ञान देना। अंतर कथा संबंधी muhavre. तो अंगद का पैर होना यानी दृढ़ता से जम जाना। भीष्म प्रतिज्ञा करना, दृढ़ प्रतिज्ञा करना। श्री गणेश करने का अर्थ होता है प्रारंभ करना। जयचंद होना, जयचंद, जयचंद देशद्रोही था, युद्ध के लिए तैयार रहता था हमेशा। जयचंद होना यानी देशद्रोही होना। द्रौपदी का चीर होना यानी अनंत लंबाई वाला। अब आ गया कूटनीति संबंधी muhavre. तो आस्तीन का सांप यानी छिपा हुआ दुश्मन। ईंट का जवाब पत्थर से देना तो करारा जवाब देना। अगला है टोपी उछालना। ये टोपी उछालने का अर्थ होता है अपमान करना। नेक्स्ट, घाव पर नमक छिड़कना, दुख पर और दुख देना। तो ये muhavre आप लोगों के कंप्लीट हुए। और नेक्स्ट।